हेलो एवरीवन, दुनिया में सबसे ज़्यादा अंग्रेजी का वाक्य बोले जाने वाला कौन सा है? सोचो सोचो, बताइए। चलिए मैं ही बता देता हूँ। वो वाक्य है I Love You. जी हाँ, यही वाक्य अंग्रेजी का दुनिया में सबसे ज़्यादा बोला जाता है एंड I am sure आप लोगों ने भी इस शब्द का उपयोग किया होगा। और आज मैं आपको इसी वाक्य के माध्यम से सैकड़ों वाक्य बनाना सिखाऊंगा, कैसे आप सिर्फ एक शब्द वर्ब को बदलकर सैकड़ों सेंटेंसेस बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। ऊपर देखिए आप, लिखा है I Love You, मीनिंग मैं आपसे प्यार करता हूं। अब देखिए कैसे लव वर्ड को हटाकर हम सैकड़ों डिफरेंट सेंटेंसेस बना सकते हैं। फर्स्ट सेंटेंस है I like you. Like का मतलब होता है पसंद करना, मैं आपको पसंद करता हूं। Second, I hate you. Hate का मतलब होता है नफरत करना, मैं आपसे नफरत करता हूं। Next, I respect you. Respect का मतलब होता है आदर करना, मैं आपका आदर करता हूं। नेक्स्ट है आई ट्रस्ट यू. ट्रस्ट का मतलब होता है विश्वास करना, मैं आपका विश्वास करता हूं। Next, I miss you. Miss का मतलब होता है याद आना। आई मिस यू का मतलब हुआ मैं आपको याद करता हूं या मुझे आपकी याद आती है। नेक्स्ट है आई रिक्वेस्ट यू. रिक्वेस्ट का मतलब होता है निवेदन करना। आई रिक्वेस्ट यू, मैं आपसे निवेदन करता हूं। Next, I advise you. Advise का मतलब होता है सलाह देना। आई एडवाइज यू, मैं आपको सलाह देता हूं। आई आस्क यू, आस्क का मतलब होता है पूछना, मैं आपसे पूछता हूं। Next, I understand you. Understand का मतलब होता है समझना, मैं आपको समझता हूं। I understand you. Next, I forgive you. Forgive का मतलब होता है माफ़ करना। आई फॉरगिव यू, मैं आपको माफ़ करता हूं। Next, I help you. Help का मतलब होता है मदद करना। आई हेल्प यू, मैं आपकी मदद करता हूं। Next, I support you. Support का मतलब होता है समर्थन करना। आई सपोर्ट यू, मैं आपका समर्थन करता हूं।
नेक्स्ट है I know you. Know का मतलब होता है जानना। I know you, मैं आपको जानता हूँ। Next I encourage you. Encourage का मतलब होता है प्रोत्साहित करना। आई इनकरेज यू, मैं आपको प्रोत्साहित करता हूँ। I need you. Need का मतलब होता है ज़रूरत होना। I need you, मुझे आपकी ज़रूरत है। नेक्स्ट है आई टॉलरेट यू. टॉलरेट का मतलब होता है बर्दाश्त करना। आई टॉलरेट यू, मैं तुम्हें बर्दाश्त करता हूँ। Next I warn you. Warn का मतलब होता है सचेत करना। आई वॉर्न यू, मैं तुम्हें सचेत करता हूँ। आई अश्योर यू. अश्योर का मतलब होता है विश्वास दिलाना। आई अश्योर यू, मैं तुम्हें विश्वास दिलाता हूँ। Next I doubt you. Doubt का मतलब होता है संदेह करना। आई डाउट यू, मुझे आप पर संदेह है। Next I ignore you. Ignore का मतलब होता है नज़रअंदाज करना या उपेक्षा करना। आई इग्नोर यू, मैं आपको नज़रअंदाज करता हूँ। Next I greet you. I greet you. Greet का मतलब होता है अभिवादन करना या स्वागत करना। आई ग्रीट यू, मैं आपका अभिनंदन करता हूँ। नेक्स्ट है आई प्रोटेक्ट यू. प्रोटेक्ट का मतलब होता है सुरक्षा करना। आई प्रोटेक्ट यू, मैं आपकी सुरक्षा करता हूँ। आई डिफेंड यू. डिफेंड का मतलब होता है रक्षा करना। मैं आपकी रक्षा करता हूँ। आई डिफेंड यू. दोस्तों सुरक्षा और रक्षा में अंतर होता है, आई होप आपको पता ही होगा। नेक्स्ट सेंटेंस, और ये आज की क्लास का लास्ट सेंटेंस है। आई एग्जॉल्ट यू. एग्जॉल्ट का मतलब होता है अत्यधिक प्रशंसा करना, अत्यधिक प्रशंसा करना। आई एग्जॉल्ट यू, मैं आपकी अत्यधिक प्रशंसा करता हूँ, मैं आपकी अत्यधिक प्रशंसा करता हूँ। आई एग्जॉल्ट यू. तो दोस्तों आपने देखा कैसे एक वर्ब को आई और यू के बीच में से बदल देने से ही सेंटेंस का मीनिंग चेंज हो जाता है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा किस तरह से इस तरह के वाक्यों को प्रयोग करना है और आप सैकड़ों सेंटेंसेस इस तरह से बना सकते हैं। आपको कुछ और सेंटेंसेस पढ़ाऊंगा मैं अगली क्लास में। तब तक के लिए दोस्तों बाय।